Welcome to Hamara Careers360। आज हम बात करने वाले हैं Workshop न्यू सिलेबस के बारे में और यूनिट टू हम लोग Fitting shop को हम लोग देखेंगे। इसमें आज हम लोग पिछले क्लास में Fitting shop के ऊपर में इंट्रोडक्शन का पार्ट कंप्लीट कर चुके हैं। जो लोग नए हैं वो फर्स्ट क्लास में जा कर के इसको देख सकते हैं, इंट्रोडक्शन का पार्ट जो है वो आपका वीडियो अवेलेबल मिल जाएगा आपको। तो चलिए हम बात करने वाले हैं Fitting tools. तो Fitting tools का क्लासिफिकेशन के बारे में हम बात करने वाले हैं कि Fitting tools को कितने डिवीज़न में बांटा गया है, कि इसमें किस किस तरह का टूल यूज होता है और इस, इस टूल का कैसे हम लोग यूज़ करने वाले हैं Fitting shop के अंदर में। तो चलिए इसका क्लासिफिकेशन देखते हैं सबसे पहले। तो फर्स्ट है हमारे पास work holding device tool, second है स्टैकिंग टूल, थर्ड है कटिंग टूल, फोर्थ है मार्किंग टूल, फिफ्थ है क्लैंपिंग टूल, सिक्स है मेजरिंग टूल। तो आज हम लोग Fitting tools के अंदर में हम लोग बात करने वाले हैं work holding device tool. Work holding device tool, आप लोग यहाँ पे एक फिगर आप लोग को सामने दिख रहा है जिसमें एक बेंच है और ये बेंच के ऊपर में एक वाइस अटैच है। तो ये जो वाइस है इसी के बारे में हम लोग बात करने वाले हैं। ये जो है बेंच वाइस इसका नाम है और ये वाइस जो है ये क्या करता है कि होल्डिंग का काम करता है, किसी भी मटेरियल को होल्ड करने का काम करता है, पकड़ने का काम करता है, जिससे क्या होता है कि मटेरियल को हम लोग आसानी से उस पर होल्ड करके किसी भी तरह का हैंड वर्क हम लोग कर सकें, चाहे वो कटिंग हो, फाइलिंग हो या फिर डिफरेंट तरह का हम लोग पैटर्न यूज करने का काम हम लोग करने, करते हैं। तो ये जो है वर्क Holding Device Tool जो है इसके बारे में हम लोग देखते हैं। ये fitting process can be done at various places but most of the important operation of fitting are generally carry out on a table call bench work. यानी कि जो हम लोग Fitting shop के अंदर में हम लोग जो मेनली जो वर्क करते हैं, जो कि बेंच वाइस के ऊपर एक टेबल के साथ अटैच रहता है और उसी के ऊपर हम लोग वर्क करते हैं, तो इसी को हम लोग बोलते हैं बेंच वर्क। ठीक है, नेक्स्ट पॉइंट चलिए देखते हैं। The work bench is strong, heavy and rigid table made up of hardwood. यानी कि जो बेंच वर्क होता है वो बेंच वर्क कैसा होता है, ये स्ट्रॉन्ग होता है, हैवी होता है, भारी होता है और ये इसका जो ये बना होता है वो क्या होता है, टाइट होता है, यानी कि हार्डनेस वुड से बना होता है।
The work bench is strong, heavy and rigid table made up of hardwood. यानी कि ये जो है स्ट्रांग होता है, हैवी होता है और ये किसका बना होता है, हार्डवुड का बना होता है। नेक्स्ट है वर्क बेंच फॉर कारपेंटर। हम लोग ये फिटिंग सेक्शन के अंदर में जो पहले देखें हम लोग, वो हम लोग यहाँ पे देखें कि ये मेटल के ऊपर भी हम लोग वर्क कर सकते हैं। और यहाँ पे हम लोग जो बात करने वाले हैं कारपेंटरी सेक्शन के ऊपर में हम लोग बात करने वाले हैं कि कारपेंटर लोग के लिए स्पेशल वर्क बेंच होता है और इससे रिलेटेड जो इसका वाइस होता है वो अलग तरह का होता है। आप लोग ये दोनों फिगर में आप लोग देख सकते हैं कि ये Fitting shop के लिए इस तरह का वाइस अटैच होता है और कारपेंटर लोग जो, जो हम लोग वुड रिलेटेड वर्क करते हैं उस केस में हम लोग ये कारपेंट्री वॉइस अटैच होता है। दोनों का फिगर में अलग-अलग डिफरेंस होता है। ठीक है, ये मेनली क्या होता है, इसका जो कंस्ट्रक्शन होता है वो हार्डवुड का होता है। ठीक है, और इसका जो साइज़ की अगर हम लोग बात करें ये 50 से 80 सेंटीमीटर इसका लेंथ होता है और अदर केस में कहीं कहीं पे आपको देखने को मिल जाएगा 90 सेंटीमीटर का भी हम इसका वेट की अगर बात करें तो 90 सेंटीमीटर वेट होता है। और एक बेंच वाइस में अगर हम लोग बात करें कि एक साथ एक बेंच वाइस के ऊपर में हम लोग जो टेबल, एक जो टेबल है उसमें जो वाइस का अटैचमेंट होता है वो 2 से 4 होता है, जिसमें एक साथ हम लोग जो कारपेंटर लोग हैं वो 2 से 4 कारपेंटर एक साथ उस पर हम लोग वर्क कर सकते हैं। ठीक है, तो ये जो हमारा क्या है, ये है हमारा बेंच वाइस है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट हमारा बेंच वाइस। बेंच वाइस होता क्या है और इसके पार्ट्स का नाम, इसका यूज़ कैसे यूज करते हैं, हम लोग इसमें देखने वाले हैं। It is firmly fixed to bench with the help of nut and bolt. ये जो क्या होता है, इसका जो फ्रेम होता है वो क्या होता है, नट बोल्ट के थ्रू से बेंच के साथ अटैच होता है। It consist of cast iron body. इसका जो बॉडी पार्ट जो बना होता है वो किस, किस मेटल का बना होता है, कास्ट आयरन का बना होता है। और इसका जो जॉ है, ये बॉडी है इसका, इसका जो जॉ है, ये जो जॉ है इस, इसको हम लोग बोलते हैं, ये जो जॉ है, ये जो जॉ वो किस चीज़ का बना है? कास्ट आयरन का बना होता है। Two jaw plate are fitted on both jaw. The holding surface of the jaw plate is knurling order increasing in the gaping. यानी कि इसका जो जॉ होता है, फिक्स जॉ होता है और मूवेबल जो दो, दो टाइप का जॉ होता है, वो उसमें क्या पाया जाता है, नर्निंग का ऑपरेशन पाया जाता है, जो कि क्या करता है, होल्ड करने के लिए उसमें ग्रिप बनाया जाता है, ताकि जब हम लोग कोई भी मेटल को उसमें होल्ड करें तो वो नीचे ना गिरे, सही से उसको पकड़ के रखे। Jaw plate are made up of carbon steel. इसका जो जॉ प्लेट जो है वो कार्बन स्टील का बना होता है। एंड वेयर रेसिस्ट, मतलब ये क्या होता है कि नमी और पानी से ये क्या होता है, इसमें जंग जल्दी से नहीं लगता है, बचा हुआ रहता है। One jaw fix on the body and second side on the square threaded screw with the help of handle. यानी कि क्या होता है, एक हैंडल के साथ इसमें स्क्रू अटैच होता है, जो कि इसको ये जो फिक्स जो है और एक मूवेबल जो है दोनों को क्या करता है, ओपन और क्लोज करने में ये हेल्प करता है। किसके हेल्प से ओपन और क्लोज होता है, तो ये हैंडल के हेल्प से होता है। ठीक है, तो यहाँ पे देखिए पिक्चर में आपको दिख रहा है कि इसका पार्ट्स का नाम फिक्स जो एक होता है, एक मूवेबल जो होता है। ये हैंडल जो क्या करता है, फिक्स जो और मूवेबल जब को क्लोज, ओपन और क्लोज करने का काम करता है। और ये हैंडल के साथ जो है हमारा मेन स्क्रू जो कि ओपन और क्लोज करने में ये हेल्प करता है। और इसका जो बेस जो पार्ट है, ये जो बेस पार्ट है वो किसके साथ है, नट और बोल्ट के साथ अटैच रहता है। ठीक है, तो यहाँ पे ये जो है आप जो पहला फिगर देख रहे हैं ये इसका पिक्टोरियल व्यू है, यानी कि ये जो इसका पिक्चर ये देखने में ये जो पिक्चर है आपका इस तरह लगेगा। बेंच वाइज का अगर हम फिगर बनाते हैं तो हम लोग ये फिगर को हम लोग यूज कर सकते हैं। और सेकंड जो है हमारे पास वो देखिए आपका सेक्शनल व्यू है। यानी सेक्शनल व्यू हम लोग क्या बोलते हैं कि जब एक कोई भी यानी कि हमारे पास अगर एक बेंच वाइस है, अगर एक फिगर है, जैसे कि हम लोग सेब का टुकड़े को हम लोग जब काटते हैं तो उसका जो काटने वक्त के बाद जो हम लोग को कटा हुआ पोर्शन का जो हम लोग को दिखता है उसी को हम लोग बोलते हैं सेक्शनल व्यू। तो वही जो है इस ये क्या किया है कि ये पिक्टोरियल व्यू को यानी कि बेंच वाइज को हम लोग बीचों बीच काट करके अलग कर दिया है, तो उसी को हम लोग दिखाया गया है इसका सेक्शनल व्यू। ठीक है, तो यहाँ पे देखिए सेम चीज़ फिक्स जो दिखाया है, और मूवेबल जो दिखाया है, इसके साथ क्या होता है, हैंडल जो है वो हैंडल अटैच है। और हैंडल के साथ देखिए एक, एक लंबा सा एक जो रॉड दिख रहा है, ये ये क्या है, यही है तुम आपका स्क्रू। इसी के साथ क्या होता है कि जब हैंडल को हम लोग रोटेट करते हैं तो जॉ जो है ओपन और क्लोज होता है और यही जो है जॉ मेटल को पकड़ने के लिए, होल्ड करने के लिए यही हेल्प करता है। चलिए देखिए इसका हम लोग थ्री डी पिक्चर में हम लोग आपको एक पिक्चर इसी को हम लोग दिखाए हैं, इसी का सारा जो है बेंच वाइज जो है इसका पार्ट्स के बारे में कि इसका क्या होता है। ये जॉ जो है ये दोनों जो है जो स्लाइडिंग जो जिसको है स्टैटिक जॉ, यही क्या करता है, टाइटली होल्ड करता है। देखिए यहाँ आपको एक ग्रिप दिख रहा है इस जगह पे, ये जो ग्रिप है यही ग्रिप जो है क्या करता है, जॉब को फुल्ली टाइटली जॉब को पकड़ के रखने में और उसको होल्ड होल्ड करने में हेल्प करता है, ठीक है। और ये इसका हैंडल दिखाया है, स्क्रू दिखाया गया है, इस पार्ट्स को हम लोग बोलते हैं एनविल। और ये जो नीचे में दिखाया है इसका बेस, यही बेस जो है बेंच वाइज के साथ अटैच होता है, ठीक है। चलिए अगला हम लोग जो क्लास है इसके बारे में हम लोग जो बात करेंगे नेक्स्ट क्लास में हम लोग बात करेंगे। और जो लोग नए हैं वो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। ये आपका फुल कोर्स कंप्लीट हम आपके लिए लेके आए हैं और कंटिन्यू आपको आपको वीडियो जो है इस तरह के वीडियो आपको कंटिन्यू मिलते रहेंगे। और आपके डिप्लोमा में जो भी सिलेबस है वो सारा सिलेबस को हम लोग कंप्लीट कवर करने वाले हैं। Thank you for watching Hamara Careers360.